नमस्कार, मैं ashok kumar pandey और स्वागत है आपका टीसीएच पर। अब्दुल पंचर बनाते बनाते अचानक IAS बनने लगा है और suresh chavhanke जैसे लोगों के घुटनों में जो दिमाग है उसमें बहुत ज्यादा दर्द होने लगा है। अब ये दर्द होगा ही, जो इमेज बनाते हैं ये लोग अब्दुल पंचर वाला, अब्दुल पंचर वाला, वो इमेज टूटती नजर आ रही है। मुस्लिम लड़के IAS में ना केवल आ रहे हैं बल्कि अच्छी पोजीशंस में आ रहे हैं। हालांकि अगर आप देखिए तो केवल 5 उम्मीदवार, केवल 5 मुसलमान ऐसे हैं जो टॉप 100 में हैं। पिछली बार 29 बच्चे, 29 मुस्लिम बच्चे जो हैं वो IAS हुए थे, upsc में सेलेक्ट हुए थे। इसमें से सारे IAS नहीं बन जाएंगे, जिनकी हायर रैंक होगी वो IAS बनेंगे, उसके बाद आईपीएस बनेंगे, उसके बाद दूसरी सर्विसेज में जाएंगे। उसके पहले अगर देखा जाए तो केवल 25 बच्चे सेलेक्ट हुए थे। हिंदुस्तान में 14-15 करोड़ मुसलमान हैं, उनमें से सिर्फ 25 बच्चे अगर सेलेक्ट होते हैं, 25 से बढ़ के संख्या 29 होती है, 29 से बढ़ के 50 बच्चे IAS में सेलेक्ट होते हैं, upsc में सेलेक्ट होते हैं। तो इस पर suresh chavhanke के घुटनों में जो दिमाग है उसमें दर्द क्यों होता है, ये समझ में नहीं आता है। देखिए, suresh chavhanke और इस तरह के लोग जिस तरह के कार्यक्रम चलाते हैं, जिस तरह लगातार पागलपने की बात करते हैं, हिंदू हिंदू हिंदू, कभी तलवार लेके फोटो आ रही है, कभी भाला लेके फोटो आ रही है, कभी मंच से चिंघाड़ रहे हैं एकदम, कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं। तो ये तो यही चाहते हैं कि हिंदू बच्चे जो हैं वो रामनवमी के दिन मस्जिद के सामने जाकर बाजा बजाएं, कृष्ण जन्माष्टमी को भी मस्जिद के सामने जाके बाजा बजाएं, दशहरे का जुलूस निकले तो मस्जिद के सामने जाकर बाजा बजाएं, दिन रात हिंदू हिंदू करते रहें। व्हाट्सएप का इतिहास पढ़ें। अब व्हाट्सएप का इतिहास पढ़ के अगर कोई जाएगा upsc के इंटरव्यू में, वहां उससे पूछा जाएगा कि बताओ महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में जो युद्ध हुआ था उसमें कौन जीता था, तो अगर suresh chavhanke के हिसाब से वो जवाब देगा जो उसके यहां प्रोग्राम आते हैं, या सुरेश तो एक नाम है, उसके जैसे जो तमाम तमाम लोग हैं जो रोज सुबह शाम इतिहास में पढ़ाते रहते हैं, फलाना राजा थे उनका 400 किलो का भाला था, फलाना राजा थे जो 600 किलो खाते थे, इस तरह की जो कहानियां बनाते रहते हैं, अगर वो वाला इतिहास पढ़ा है तो वहां जाकर वो यही बताएगा कि महाराणा प्रताप विजेता हुए थे, दिल्ली की कुर्सी पर बैठे थे और अकबर तो हार के भाग गया था। अब जब वो ये बताएगा तो उसके जो टीचर होंगे वो बेचारे अगर उसको सही भी मानेंगे तो भी जीरो देने के अलावा क्या कर सकते हैं, क्योंकि इतिहास तो इतिहास रहेगा। आप कितनी भी कहानियां सुनाते रहिए, चाहे मोदी जी कहानी सुनाए, चाहे अमित शाह कहानी सुनाए, चाहे कोई कहानी सुनाए, चाहे व्हाट्सएप पे रोज कहानी आए, चाहे suresh chavhanke तलवार लहराते हुए कहानी सुनाए, इतिहास तो वही रहेगा, इतिहास तो बदल नहीं जाएगा। तो हिंदू लड़कों को बर्बाद करने की तो पूरी साजिश कर ली गई है। मैं जिस इलाके से आता हूं, पूर्वी उत्तर प्रदेश, बड़ा सामान्य सा इलाका है, कोई बहुत रईस इलाका नहीं था, गरीब इलाका था, छोटे छोटे खेत, छोटी छोटी नौकरियां, लेकिन बच्चे पढ़ने के लिए जाने जाते थे।
बच्चे जान लगा के पढ़ते थे, हम लोगों ने भी अपने टाइम में और कुछ नहीं किया, जान लगा के पढ़ाई की। एक भाई डॉक्टर बना, कोई कहीं है, कोई कहीं है, कोई कहीं है। और कल ही मैं अपने एक कॉलेज के टाइम के, बल्कि स्कूल के टाइम के दोस्त से बात कर रहा था और हम लोग यही बात कर रहे थे कि उस जमाने में जो भी लोग थे जो पढ़ने में बहुत तेज नहीं भी लगते थे, वो भी अपनी मेहनत से कहीं ना कहीं सेटल हैं और ऐसे सेटल हैं कि उनसे मिलके अच्छा लगता है। लेकिन आज जब मैं अपने शहर में जाता हूं, अपने ही रिश्तेदारों को देखता हूं तो क्या देखता हूं? गले में भगवा पटका डाल के, बाप की मोटरसाइकिल पे बैठ के, गुटखा मुंह में दबाए हैं, थोड़ा इधर से गिर रहा है, थोड़ा इधर से गिर रहा है, 100 रुपए का रेबैन का चश्मा पहन रहे हैं जो नकली सड़कों पे मिलता है, बाल ऐसे बड़े बड़े जुल्फी लहराते हुए और घूम रहे हैं, जय श्री राम कर रहे हैं। अब जो ये घूम रहे हैं और जय श्री राम कर रहे हैं, अभी तो 18, 19, 20 की उम्र है, जब 22, 24 की उम्र आएगी तो समझ में यह आएगा कि फर्जी डिग्री तो कोई मिल गई कहीं से नकल करके, कोई और जुगाड़ करके बीए की डिग्री मिल जाएगी, एमए की भी डिग्री आजकल मिल जाती है। आप जानते हैं हमारे यूनिवर्सिटी कॉलेज जो हैं अब पढ़ाई का अड्डा तो नहीं रह गए हैं, वो डीडीसी बन गए हैं, डिग्री डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर। तो डिग्री तो उनको मिल जाएगी, लेकिन जब परीक्षाओं में बैठेंगे कोई पूछने वाला, आप परीक्षा में बैठेंगे क्या? परीक्षा निकलेगी, फार्म भरेंगे, परीक्षा में बैठेंगे, पेपर लीक हो जाएगा, उसके बाद कहानी खत्म, फिर चलिए 4 साल की छुट्टी। तो कोई एयरपोर्ट पे झाड़ू लगा रहा है, कोई पान की दुकान खोल के बैठेगा, कोई किसी कंपनी में बाहर खड़ा हो जाएगा, दरबानी करेगा या थोड़ी बहुत पढ़ाई कर लेगा तो वहां जाके क्लर्की कर लेगा। अब ये लोग IAS, PCS, doctor, engineer बनने का सपना तो देख नहीं सकते। बाप के पास पैसा होगा तो किसी प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ा भी लेंगे, लेकिन जब आईआईटी वालों को नौकरी नहीं मिल रही है तो इनको कहां से नौकरी मिलने वाली है, वो आप जानते हैं। तो हिंदू लड़कों की बर्बादी की तो पूरी कहानी रच दी गई है सुरेश चौहान के और इनके जैसे। हालांकि मुसलमानों में भी कम नहीं है, मुसलमानों में भी ऐसे लोग बहुत हैं जो बच्चों को लगातार धर्म का नशा इतना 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 देना चाहते हैं कि वो किसी काम के ना रह जाएं। लेकिन एक पीढ़ी जरूर उनके बीच में आई है, एक हिस्सा जरूर आया है जिसको ये लगता है कि ये फालतू के बवाल में पड़ने से अच्छा है कि पढ़ाई लिखाई करके कुछ अच्छा हासिल कर लिया जाए। मैं देवरिया जाता हूं, जो मेरा घर है, मैं अक्सर ये किस्सा बताता हूं कि जो दोस्त मेरे साथ पढ़ते थे उनका तो कोई खास पढ़ाई लिखाई में इंटरेस्ट नहीं था, बिजनेस और बाकी सब में था, लेकिन जो उनके बच्चे हैं वो जब मुझसे मिलते हैं तो इतिहास के बारे में पूछते हैं, कैरियर के बारे में पूछते हैं, कॉलेज के बारे में पूछते हैं। और उन्हीं बच्चों में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो upsc तक पहुंचे हैं। और फिर मैं दोहरा दूं कि जब ये बच्चे upsc तक पहुंचे हैं तो सुरेश चौहान के घुटने में जो दिमाग है उसमें दर्द हो रहा है। पिछले साल तो उसने पूरा एक प्रोग्राम बना दिया था, upsc जिहाद। मतलब इस्लाम में जिहाद का जो कंसेप्ट है वो कहीं तलवार से सिर्फ नहीं जुड़ा हुआ है, जो लोग इस्लाम को जानते हैं, जो लोग जिहाद को जानते हैं, वो जानते हैं कि जिहाद का मतलब हमेशा तलवार चलाना नहीं है, बहुत पवित्र चीज मानी जाती है। उस पर क्या बात करनी है कभी डिटेल में बात कर लेंगे। लेकिन ISIS जैसे संगठन जो अमेरिका ने बनाए और भी बहुत सारे कट्टरपंथी संगठन कुछ पाकिस्तान ने बनाए, कुछ ISIS ने बनाए, इन्होंने मुसलमानों का भला तो कुछ नहीं किया, लेकिन बदनाम जम के कर दिया। इस्लामोफोबिया फैलाने के लिए ये संगठन भी कम जिम्मेदार नहीं है, जो कभी कोई जिहाद कराते रहते हैं, कभी कुछ कराते हैं, कभी कुछ कराते हैं, कभी वो क्या बोलते हैं एक, कभी गजवाए हिंद करा देते हैं। मैंने गजवाए हिंद पर डिटेल में वीडियो बनाया था, बहुत सारे इस्लामिक विद्वानों से बात की थी और उसकी हकीकत मैंने बताई थी। खैर उस पर फिर कभी बात पहले भी कर चुका हूं, आगे भी जरूरत होगी तो होगा। लेकिन मुसलमानों के बीच से एक तबका जरूर ऐसा है जो पढ़ाई लिखाई पर ढंग से ध्यान दे रहा है, और पढ़ाई लिखाई पर अगर ध्यान दे रहा है तो आगे निकल रहा है। इसीलिए जैसा मैंने कहा कि सुरेश चव्हाणके ने पिछली बार बनाया upsc जिहाद और उसमें तमाम सारे कारण गिनवा दिए, दावा किया कि मुस्लिम कैंडिडेट्स में अचानक बढ़ोतरी आ गई है, बहुत सारे मुसलमान upsc देने लगे हैं। अरे भाई, इसमें जिहाद का क्या मामला है? एक जमाने में दलित जो होते थे, पिछड़े होते थे, वो नहीं जा पाते थे upsc तक, ठीक से पढ़ाई नहीं होती थी, ठीक से उनकी तैयारी नहीं होती थी। अब दूसरी तीसरी पढ़ी लिखी पीढ़ियां आ गई हैं, जबरदस्त मेहनत करते हैं, जान लगाते हैं, तो दलित और पिछड़े आप देखते हैं कि जनरल से भी कई बार बहुत अच्छा नंबर पाते हैं। ऐसे ही मुसलमान हैं, दो दो तीन तीन पीढ़ियां इनकी निकल गई, पढ़े लिखे परिवारों से हैं, मेहनत करते हैं, उसमें जा रहे हैं। इसमें संख्या बढ़ने से जिहाद कौन सा हो जाता है? हालांकि जो उसने आंकड़े दिए थे, आल्ट न्यूज ने उसको बस्ट किया था, बताया था कि कैसे 2018 का आंकड़ा जिसमें मुसलमानों की संख्या कम हुई थी upsc में जाने वालों की, उसको निकाल के और गलत तरीके से यह सारा कुछ बताया था। मैं पहले ही बता दूं कि यह मामला कोर्ट में गया था और कोर्ट ने फाइन भी किया था और इस कार्यक्रम पर रोक भी लगा दी थी, इसीलिए इस कार्यक्रम का यूट्यूब पे आपको कहीं डिटेल मिलेगा नहीं, यह कार्यक्रम हटाया जा चुका है। तो ढेर सारे आरोप लगाए कि मुस्लिम कैंडिडेट्स को उम्र में छूट मिल रही है। बिल्कुल बकवास है, किसी मुस्लिम कैंडिडेट को उम्र में कोई छूट नहीं मिलती है। इस देश में मुसलमान होने के आधार पर न तो आरक्षण मिलता है और ना ही इस तरह की कोई छूट मिलती है। यह कहा गया मुस्लिम कैंडिडेट्स को ज्यादा बार परीक्षा देने का मौका दिया जा रहा है। तमाशा है, upsc के सारे रूल्स रखे हुए हैं, कहीं भी upsc के वेबसाइट पर चले जाइए, कोई इस तरह की सुविधा नहीं दी जा रही है। ऐसे ही क्वालिफाइंग मार्क्स जो थे वो बाकियों से कम बताया गया कि मुसलमान लड़के लड़कियों को कम नंबर देके ही पास कर दिया जाता है। इस पर सिर्फ हंसा जा सकता है, हालांकि कोर्ट सिर्फ हंसा नहीं था, कोर्ट ने अच्छे से खिंचाई की थी और ये सब वापस लिया था। तो सुरेश चव्हाणके को छोड़ देते हैं, वो तो वही करेगा जो कर रहा है, लेकिन ये सलाह तो मेरी भी है और सबको है इस देश के, हिंदू लड़के हों, मुसलमान लड़के हों, ईसाई लड़के हों, सिख लड़के हों, और लड़के ही क्यों, लड़कियां, इन सबको मेरी सलाह है कि ये जो धार्मिक नफरत फैलाने वाले लोग हैं आपके धर्म के, कोई आपको खालिस्तान के नाम पे भड़काने की कोशिश करे, कोई आपको इस्लाम के नाम पे भड़काने की कोशिश करे, कोई आपको हिंदुत्व के नाम पे भड़काने की कोशिश करे, इनसे थोड़ी दूरी बनाए रखिए। अगर अपना और अपने परिवार का मुस्तकबिल बेहतर चाहते हैं तो पढ़ाई लिखाई में ध्यान दीजिए, अच्छे शहरी बनिए और ये सारा कुछ हासिल कीजिए। लेकिन खत्म करने से पहले एक बात और, जिन लोगों को 20 करोड़ के, 14 से लेकर 20 करोड़ के बीच में मुसलमानों की संख्या है हमारे देश में, उसमें से 50 IAS बनना बहुत बड़ी बात लगती है और उसके लिए इस तरह के कार्यक्रम चलाते हैं। उनसे एक सवाल है कि कभी आपने जोड़ा है कि पिछले साल कितने मुसलमानों को सिर्फ मुसलमान होने के चलते जेलों में डाला गया? जो लोग जेलों में पड़े हैं उसमें कितने मुसलमान हैं? आखिर क्या वजह है कि उमर खालिद जैसा लड़का जो कहीं प्रोफेसर बन सकता था, शर्जील इमाम जैसा लड़का और ऐसे तमाम सारे लोग बरसों बरस से जेल में पड़े हुए हैं, इनकी जमानत तक नहीं होती। कभी यह भी सवाल डिस्कस कर लीजिए अपने यहां कि कितने मुसलमान दंगों में 2017 में मारे गए, 18 में मारे गए, 19 में मारे गए, 20 में मारे गए। IAS तो कोई कोई बनता है, 1000 लोग एग्जाम में बैठते हैं तो उनमें से कोई एक पास होता है। लेकिन जो गली मोहल्ले का मुसलमान है, गली मोहल्ले का हिंदू है, गली मोहल्ले का सिख है, वो तो ये जो सारी पॉलिसीज नई नई आ रही हैं, ये जो सारी नफरत नई नई फैलाई जा रही है, उसका रोज शिकार हो रहा है। तो 50 मुसलमान लड़कों पे बहुत खुश या दुखी होने से बेहतर यह होगा कि इनको नजीर की तरह रखा जाए और बाकी जो बच्चे हैं, बाकी जो लोग हैं, जिनके साथ लगातार लगातार हम देखते हैं कि इस तरह की चीजें हो रही हैं, ट्रेन में चल रहे हैं, वहां मार पिटाई हो सकती है, सड़क पे किसी बूढ़े की दाढ़ी पकड़कर उसको जय श्री राम बोलने के लिए कहा जा सकता है, कॉलेज में किसी के साथ बदतमीजी की जा सकती है, छोटे छोटे बच्चे जिन स्कूलों में पढ़ते हैं उन क्लासरूम्स तक नफरत फैल चुकी है, पहुंच चुकी है। बेहतर तो यह होता कि ये 50 की, 30 की, 20 की संख्या गिनने की जगह हम ये भी देखते कि जो आम मुसलमान है, जो IAS नहीं बन सकता, जो सामान्य सी अपनी जिंदगी चलाना चाहता है, उसकी सिक्योरिटी, उसकी सुरक्षा और उसका सम्मान कितना है इस देश में। हम देखते दलितों का कितना सम्मान है, हम देखते पिछड़ों का कितना सम्मान है, हम देखते औरतों का कितना सम्मान है, हम देखते आदिवासियों का कितना सम्मान है, और हम ये भी देखते कि जो बहुसंख्यक वर्ग है उसके लोगों को कैसे ये लोग अपनी नफरत से तबाह कर रहे हैं। अगर ये सारा कुछ देख पाएंगे तभी देश एक ऐसे रास्ते पर बढ़ पाएगा कि देश का मुस्तकबिल भी बेहतर होगा, हमारा, आपका, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल भी बेहतर होगा। जो बच्चे, 50 बच्चे और सारे के सारे बच्चे, चाहे वो मुस्लिम हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, लड़के हो, लड़कियां हो, जो भी हो, IAS जैसी महत्वपूर्ण परीक्षा में पास हुए हैं, उन सबको बधाई। वो नजीर तो हैं ही, लेकिन सैकड़ों, हजारों, लाखों और बच्चे जिनकी परीक्षाएं कैंसिल हो गईं, जिनके स्कूलों में टीचर नहीं है, जिनके कॉलेजेज में टीचर नहीं है, जो पढ़ लिख कर बाहर निकल गए हैं लेकिन उनके लिए नौकरियां नहीं हैं, उनके लिए भी थोड़ा सोचिए, उनके लिए भी दुआ कीजिए कि आखिर रोजगार की बात हमारे सत्ताधारी दल के एजेंडे से कैसे गायब हो गई, कैसे इस देश के चुनाव में रोजगार कोई मुद्दा रह ही नहीं गया। जब ये सोचेंगे तभी हमारा भी भला हो पाएगा, आपका भी भला हो पाएगा, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सबका भला हो पाएगा। आज के लिए इतना ही। आगे भी इस तरह की बात हम लगातार करते ही रहते हैं, जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर लगता है कि जरूरी बातें हम कर रहे हैं तो इन वीडियोस को दूर तक पहुंचाइए। आप जुड़ेंगे तभी हम कैमरे और सत्ता की आंख में आंख डालकर लगातार सच कह सकेंगे। बहुत शुक्रिया।